जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SHARMA FANTASY GROUP में। चलिए दोस्तों, अब हम लोग कुछ इस मैच से रिलेटेड हम लोग मैच डिटेल देख लेते हैं। मैच डिटेल में दोस्तों सबसे पहले जान लो पिच के बारे में। दोस्तों आज का पिच बैलेंस रहेगा, बैट्समैन और फास्ट बॉलर को मेनली हेल्प करेगा। स्पिनर को दोस्तों इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा विकेट मिल रहा है, इसलिए दोस्तों ऐसा नहीं करना कि आप स्पिनर को टोटली अपने टीम से इग्नोर कर देना, ऐसा नहीं करना। दो तीन बहुत ही शानदार स्पिनर है, उनको आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई करना है। और आगे दोस्तों मैं आपको बताऊँगा कैसे आप ट्राई कर सकते हो। और एक दो ऐसे भी स्पिनर है जो पार्ट टाइम स्पिनर है, उनको आज के मैच में आप ड्रॉप कर सकते हो और क्यों कर सकते हो वो भी दोस्तों हम लोग आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों पिच रिपोर्ट का ध्यान रखना। बात करें दोस्तों एवरेज स्कोर इस मैच का, तो दोस्तों यदि ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है, ध्यान से सुनना, तो एवरेज स्कोर 120 और 135 के बीच में रह सकता है। वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम दोस्तों यदि फर्स्ट बैटिंग करे तो मे बी दोस्तों एवरेज स्कोर 125 से कम भी रह सकता है। तो ये चीज़ को दोस्तों ध्यान में रख के कॉम्बिनेशन बनाना। इसलिए दोस्तों मैं आपको बोल रहा था टॉस के बाद जो भी मैं आपको फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूंगा स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग से रिलेटेड, दोस्तों उसी कॉम्बिनेशन के साथ आपको कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है। तो ये चीज़ को दोस्तों ध्यान में रख के कॉम्बिनेशन बनाना। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। दोस्तों बता दूं दोनों टीमों के बीच में अभी तक पूरे टी ट्वेंटी कैरियर में सैंतालीस मैच हुए हैं, जिसमें दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 24 मैच विन किए हैं, वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड ने भी 21 मैच विन किए हैं। 24 मैच में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 12 मैच विन किए हैं, वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड ने फर्स्ट बैटिंग करते हुए 10 मैच विन किए हैं। वहीं दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम ने सेकेंड बैटिंग करते हुए 12 मैच विन किए हैं और न्यूजीलैंड की टीम ने दोस्तों सेकेंड बैटिंग करते हुए 11 मैच विन किए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे यदि आप गौर करो तो ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बैटिंग और सेकेंड बैटिंग दोनों में बराबर मैच विन कर रही है। वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम भी दोस्तों ज़्यादा का फर्क नहीं है, 10 और 11 का फर्क है। और दोस्तों दोनों टीमों का रिसेंट परफॉर्मेंस देखो इस टूर्नामेंट में, तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 3 मैच खेले हैं, 3 के तीनों मैच विन किए हैं। वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम ने दोस्तों 3 मैच खेले हैं, लेकिन 2 मैच इन्होंने विन किया है और एक मैच दोस्तों इनका लॉस गया है, और वो भी दोस्तों इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने हार का सामना किया है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ को यहाँ पे ध्यान दो, दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड में दोस्तों बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था। रिसेंट फॉर्म भी दोस्तों ठीक ठाक है, दोनों टीमों के पास भी बहुत ही अच्छे खिलाड़ी भी है। इसलिए दोस्तों इस मैच में कोशिश करना स्मॉल लीग में 6-5 का कॉम्बिनेशन बनाना। इस 6 में दोस्तों यदि आप 5 कॉन्टेस्ट बना खेल रहे हो तो 5 में से 3 कॉन्टेस्ट ऑस्ट्रेलिया को फेवर कर लेना, नहीं तो आप 4 कॉन्टेस्ट भी कर सकते हो ऑस्ट्रेलिया को फेवर, और एक कॉन्टेस्ट कम से कम आप न्यूजीलैंड को फेवर करके ज़रूर बनाना, क्योंकि आप देख सकते हो न्यूजीलैंड का बहुत ख़राब रिकॉर्ड तो नहीं ना है ऑस्ट्रेलिया के सामने, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। तो इसलिए दोस्तों ये बात का ध्यान रखना, कॉम्बिनेशन जब भी आप बनाने बैठो तो हेड टू हेड रिकॉर्ड जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और रिसेंट फॉर्म कैसा चल रहा है टीम का ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए मैंने सोचा ये चीज़ आपके साथ पहले शेयर कर देता हूँ। दोस्तों कॉम्बिनेशन बताने से पहले मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट बातें शेयर कर लेता हूँ जो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ये जो मैच होने वाला है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का, ये मैच दोस्तों रात को दस बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा। और इस मैच से रिलेटेड जो मेरा फाइनल कॉम्बिनेशन रहेगा वो मैं आपको दस बज के पंद्रह मिनट पे टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा। तो दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना और वहाँ पे जो भी मैं आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग का फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूंगा, प्लीज़ दोस्तों उसी कॉम्बिनेशन के साथ जाना। और दोस्तों यदि आप नए हो तो मेरे आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे मेरे वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। बता दो दोस्तों मैं अपने प्रत्येक वीडियो में मैं आप सभी को दो सौ रुपया का गिव अवे फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, दो सौ रुपये का फ्री में मैं आपको गिव अवे प्रोवाइड कर रहा हूँ। दोस्तों गिव अवे जीतने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, एक लाइक करना होता है और एक कमेंट करना होता है। यदि दोस्तों आपका लाइक और कमेंट नंबर वन पे रहता है तो दोस्तों आपको दो सौ रुपया SHARMA FANTASY GROUP के द्वारा फ्री में दिया जाएगा। तो दोस्तों कोशिश जरूर करना गिव अवे जीतने का। और दोस्तों गिव अवे जीतने के लिए जानते हो सिंपल सा ट्रिक क्या है, नोटिफिकेशन का घंटी बजा देना, जिससे दोस्तों आप लोग को जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप दोस्तों तुरंत वीडियो को लाइक और कमेंट करके दो सौ रुपया विन कर सकते हो। तो कोशिश जरूर करना दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं अपने कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में ए हेली बहुत ही शानदार ऑप्शन है, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों में आप ट्राई कर सकते हो। तीन मैच खेलिए दोस्तों इस टूर्नामेंट में, छब्बीस का इनका एवरेज रहा है। लास्ट तीन मैच में दोस्तों इन्होंने जीरो रन, तेईस रन और चार रन का स्कोर किए हैं। बैटिंग सेक्शन से बी मोनी आपको ओपनिंग में दिखेगी ए हेली के साथ, बहुत ही शानदार बैट्समैन है और इस टूर्नामेंट में बहुत ही अच्छी फॉर्म में भी चल रही है। स्टार्टिंग का दो मैच दोस्तों इनका फ्लॉप गया था, लेकिन लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने सत्तर रन का शानदार स्कोर किया और इस पूरे टूर्नामेंट में तीन मैच खेले और इकतालीस का इनका एवरेज रहा है। नीचे दोस्तों एम लैंगिंग बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, लेकिन दोस्तों इनका फॉर्म बहुत ही खराब चल रहा है। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक तीन मैच खेली है और दोस्तों तीन मैच में पच्चीस का ही एवरेज रहा है फैंटेसी पॉइंट में। और साथ ही साथ दोस्तों जो तीन मैच खेले, एक मैच में आठ रन, छत्तीस रन और चार रन, कोई भी मैच में फिफ्टी प्लस स्कोर नहीं किए। लेकिन दोस्तों बता दूं आज के मैच में मुझे काफ़ी ज़्यादा भरोसा है लैंगिंग पे। आज दोस्तों लैंगिंग आपको फिफ्टी प्लस स्कोर कर सकती है, इसलिए दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इन्हें ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाना। स्मॉल लीग में दोस्तों मैं नहीं बोल रहा हूँ, ग्रैंड लीग में आप इन्हें जरूर बनाना। तो ये बात का दोस्तों ध्यान रखना, बहुत कम लोग इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे, आप कर सकते हो। मिनी जीएल में भी दोस्तों आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो आज के मैच में। माफ़ी चाहता हूं दोस्तों, ऊपर से मैंने एक प्लेयर को छोड़ दिया है जिनका नाम है एस बेट्स। इन्होंने दोस्तों तीन मैच खेला है टूर्नामेंट में और चौंसठ के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया। बहुत ही शानदार बैट्समैन है, आपको ओपनिंग में दिख जाएगी और इस टूर्नामेंट की दोस्तों टॉप स्कोरर भी है। लास्ट तीन मैच का दोस्तों इनका बात करें तो इक्यानवे रन, चौंतीस रन और लास्ट मैच में दोस्तों इन्होंने सिर्फ स्कोर नहीं किया था, मात्र छः रन स्कोर किए थे। लेकिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें दोस्तों आप लोग ड्रॉप मत करना किसी भी कॉम्बिनेशन में।
स्मॉल लीग में तो दोस्तों और नहीं करना, ग्रैंड लीग में करना हो तो कर लेना, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आप उसमें भी रहने देना, बस कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना तो ये चीज़ चल जाएगा। नीचे दोस्तों आपको एच हैदली दिख रही है, उतने खास ऑप्शन नहीं है, तीन मैच खेले सत्रह का ही एवरेज रहा है, कोई भी मैच में दोस्तों इन्होंने कुछ खास परफॉर्म नहीं किया है। बता दूं दोस्तों ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराती है, लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक एक भी ओवर बॉलिंग नहीं कराया है। नीचे दोस्तों आपको दिख रहा होगा एम ग्रीन, बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, लेकिन दोस्तों इस टूर्नामेंट में अभी तक इन्हें उतना मौका नहीं मिला है। तीन मैच खेले बीस का ही दोस्तों इनका एवरेज रहा है। लास्ट तीन मैच में जीरो रन, नौ रन और उन्नीस रन स्कोर किए है। और दोस्तों सेम प्रॉब्लम नीचे आपको आर हेंस दिखेगी, इनके साथ भी सेम प्रॉब्लम है, इनका बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है और इसलिए दोस्तों इस टूर्नामेंट में इनको बैटिंग ही नहीं आया। तीन मैच में दोस्तों छः का एवरेज है। ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों दो मैच में तो इन्हें बैटिंग ही नहीं आया, एक मैच में दोस्तों इन्हें बैटिंग आया तो नौ रन स्कोर कर पाई थी। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की first important pick S Devine, बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, इस टूर्नामेंट में भी बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रही है। तीन मैच दोस्तों इन्होंने खेला है, पैंसठ के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया। लास्ट तीन मैच का दोस्तों बात करें तो फर्स्ट मैच में अड़तालीस रन स्कोर करके तीन विकेट लिए थे, सेकेंड मैच में चौबीस रन स्कोर किए और लास्ट मैच में दोस्तों ये सिर्फ फ्लॉप रही थी, एक रन ही स्कोर कर पाई थी। नीचे दोस्तों आपको एस केयर दिख रही है, बहुत ही अच्छी ऑप्शन है, स्पिन बॉलिंग बॉलिंग कराएंगी और साथ ही साथ दोस्तों आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएगी। तीन मैच खेले दोस्तों अट्ठावन के दोस्तों एवरेज से इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। लास्ट तीन मैच का दोस्तों बात करें तो बीस रन स्कोर की थी, एक विकेट ली थी। सेकेंड मैच में सात रन स्कोर करके एक विकेट ली थी और जो लास्ट मैच खेला थी उसमें उसमें दोस्तों इन्होंने दो इंपॉर्टेंट विकेट लिए थे। और दोस्तों जानते हो ये दो दो इंपॉर्टेंट विकेट था वो भी इन्होंने लास्ट टाइम पे लिया था। बहुत ही अच्छी बॉलर है, इनके साथ प्रॉब्लम क्या होता है कि इनको दोस्तों बैट्समैन जल्दी मारने नहीं जाता है, इसलिए दोस्तों इन्हें विकेट नहीं मिल पाता है। लेकिन जब भी विकेट मिलता है दोस्तों बहुत ज़्यादा गुच्छे में विकेट मिलता है। तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत ही शानदार पिक है सोफिया डिवाइन के साथ, आपके लिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी में। नीचे दोस्तों इस टूर्नामेंट की one of the best allrounder team McGrath बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रही है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, तीन मैच में दोस्तों इन्होंने आपको एक सौ उन्नीस के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है, समझ सकते हो एक सौ उन्नीस के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। लास्ट तीन मैच का दोस्तों बात करें तो फर्स्ट मैच में ये टोटली फ्लॉप गई थी, मात्र चौदह रन स्कोर किए थे। लेकिन दोस्तों सेकेंड मैच में तीन विकेट और लास्ट जो दोस्तों इन्होंने इन्होंने मैच खेला उसमें अठहत्तर रन स्कोर किए हैं और साथ ही साथ तीन विकेट लिए हैं। तो दोस्तों बहुत ही शानदार ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैकग्राथ। स्मॉल लीग में तो दोस्तों आपको किसी के बारे में सोचना ही नहीं है, इनके साथ हमेशा जा सकते हो। ऑस्ट्रेलिया सेकेंड बैटिंग करे चाहे फर्स्ट बैटिंग करे, तो ये बात को दोस्तों ध्यान में रखना। नीचे दोस्तों आपको एक और ऑप्शन दिख रही होगी ए गार्डनर। दोस्तों इस टूर्नामेंट में फर्स्ट मैच में इन्होंने बैटिंग से स्कोर किया, लेकिन उसके बाद दोस्तों इन्होंने बॉलिंग कंटिन्यू, कोई मैच में तीन ओवर करा रही है, कोई मैच में दोस्तों चार ओवर बॉलिंग करा रही है। और सेकेंड मैच में दोस्तों इन्हें दो विकेट भी मिला, लेकिन लास्ट वाले मैच में इन्हें विकेट लेस गई।
लेकिन मैं यही कहूँगा आज वाले मैच में दोस्तों आप गार्डनर को ड्रॉप करना चाहते हो स्मॉल लीग में तो दोस्तों आप फ्री हो, कर सकते हो। जानते हो क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों देखो न्यूजीलैंड में बहुत ही कम बैट्समैन लेफ्ट हैंडर है और Gardner maximum time left hander को बॉलिंग कराती है। तो इसको यदि ध्यान में आप इन्हें ड्रॉप करना चाहते हो और क्रेडिट को बचाना चाहते हो, दोस्तों इस मैच में क्रेडिट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, तो गार्डनर को आप ड्रॉप कर सकते हो। थोड़ा सा रिक्सी है बट आप कर सकते हो क्रेडिट को मैनेज करने के लिए।
फिर नीचे दोस्तों आपको कुछ खास ऑप्शन नहीं दिखेगा। एक आल्सन ने इस टूर्नामेंट में दो ही मैच खेले, एक मैच में दोस्तों इन्हें दो विकेट मिला था और एक मैच में विकेट लेस रही थी। और इस सेम दोस्तों नीचे जे हैरिस अभी तक एक बार ही इन्हें बैटिंग आया है। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से। जे जॉनसन बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक है इस वाले मैच में, आप इन्हें किसी भी कॉम्बिनेशन में ड्रॉप नहीं कर सकते, क्योंकि दोस्तों देखो ये ऐसे बॉलर है जो आपको कंप्लीट चार ओवर बॉलिंग कराएगी और साथ ही साथ दोस्तों रन नहीं देगी ज़्यादा और विकेट भी लेगी। इसलिए दोस्तों मेरे आज के बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर है, तो मैं इन्हें किसी भी कॉम्बिनेशन में ड्रॉप नहीं करूंगा। इस टूर्नामेंट का बात करें तो इन्होंने तीन मैच खेला है, चौंसठ के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। तीन मैच का बात करें तो फर्स्ट मैच में चार विकेट ली, सेकेंड मैच में दोस्तों इन्हें जीरो विकेट मिला और लास्ट मैच में एक विकेट ली। नीचे दोस्तों ए किंग बहुत ही शानदार दोस्तों लेफ्ट आर्म स्पिनर है, ऑस्ट्रेलिया की है दोस्तों। इनका बात करें परफॉर्मेंस तो तीन मैच में 79 के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। और लास्ट तीन मैच में दोस्तों आप देखो तो फर्स्ट मैच में इन्होंने 18 रन स्कोर किया, विकेट नहीं मिला। सेकेंड मैच में दोस्तों इन्हें चार विकेट मिला और लास्ट मैच में दोस्तों इन्हें एक विकेट मिला। दोस्तों मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ, ये चीज़ दोस्तों आपको काफ़ी हेल्प करेगा यदि आप रोटेटिंग वे में कॉम्बिनेशन बनाते हो। देखो जॉनसन फर्स्ट मैच में इन्हें चार विकेट मिला, सेकेंड मैच में जीरो विकेट मिला। एक किंग को दोस्तों फर्स्ट मैच में जीरो विकेट मिला, सेकेंड मैच में चार विकेट मिला। That means दोस्तों यदि जॉनसन को बहुत ज़्यादा विकेट मिलता है तो समझ जाओ उस मैच में एक किंग को विकेट नहीं मिलेगा। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों आप ग्रैंड लीग में ये काम कर सकते हो और मिनी जीएल में भी ये काम कर सकते हो कि एक कॉम्बिनेशन में जॉनसन को रखो और दूसरे कॉम्बिनेशन में आप एक किंग को हटा दो और एक कॉम्बिनेशन में एक किंग को रखो और जॉनसन को ड्रॉप कर दो। स्मॉल लीग में दोस्तों मत करना, बहुत रिक्सी हो जाएगा, बट ग्रैंड लीग में ये काम आप कर सकते हो। फिर नीचे दोस्तों न्यूजीलैंड की बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉलर ई जॉनसन बहुत ही अच्छी बॉलिंग करा रही है दोस्तों पूरे टूर्नामेंट में। तीन मैच खेले, चौंसठ के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। नीचे दोस्तों एम स्टॉस दिख रही है, इन्होंने दोस्तों इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेले, सैंतीस के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है। लास्ट तीन मैच में दोस्तों एक मैच में विकेट लेस गई थी और दो मैच में इन्होंने दोस्तों टोटल तीन विकेट लिए। अच्छे बॉलर है, यदि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बॉलिंग कराती है तो आप अपने टीम में हंड्रेड परसेंट इन्हें ट्राई कर सकते हो। नीचे दोस्तों एच रो अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं की है, इस टूर्नामेंट में तीन मैच दोस्तों खेली है, इकतीस के एवरेज से दोस्तों इन्होंने आपको फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड किया है।
लास्ट मैच में दोस्तों विकेट लेस गई थी, लेकिन उससे पहले सभी मैच में एक एक विकेट आपको दी है। दोस्तों बता दूं आज के मेरे गेम चेंजर पिक होने वाले हैं एल लाहू। बता दूं इस टूर्नामेंट में अभी तक बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस की है, कोई भी मैच में दोस्तों इन्हें अभी विकेट नहीं मिला है, लेकिन बता दूं खिलाड़ी बहुत ही शानदार है और इनका दोस्तों स्पेशली ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट बहुत ही शानदार रिकॉर्ड है। बट स्टिल दोस्तों मैं यही कहूँगा आप इन्हें मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में ट्राई करना और इन पे जो भी मैं कॉम्बिनेशन बनाऊंगा वो मैं दोस्तों आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा टॉस के बाद। नीचे दोस्तों एस मायर उतने खास ऑप्शन नहीं है। डी ब्राउन को दोस्तों आप लोग मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में दोस्तों उतने खास ऑप्शन नहीं है। एक बात का हमेशा ख्याल रखना, ये बॉलर आपको प्रत्येक मैच में विकेट दिए। इस टूर्नामेंट में तीन मैच खेले और तीनों मैच में दोस्तों इन्होंने आपको एक एक विकेट दिए है, तो ऐसा नहीं है कि विकेट लेस रही है, अच्छी बॉलर है, ट्राई जरूर कर सकते हो। इनका बाउंसर बहुत ही शानदार है। नीचे दोस्तों एक लास्ट ऑप्शन आपको दिखेगा एफ जोन्स। दोस्तों एफ जोन्स को सभी लोग क्यों ट्राई कर रहे हैं जानते हो दोस्तों, ये आपको क्रेडिट मैनेज करके दे रही है। और इस टूर्नामेंट का बात करें दोस्तों, इनका तो उतना खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, दो मैच खेला है, अट्ठाईस का दोस्तों एवरेज रहा है इनका फैंटेसी पॉइंट प्रोवाइड करने में। लास्ट जो मैच खेला था उसमें दोस्तों इन्होंने एक विकेट लिया था, उससे पहले दोस्तों इन्होंने बॉलिंग नहीं कराया और जो फर्स्ट वाला मैच में तो ये टोटली फ्लॉप गई थी। तो क्रेडिट आपको मैनेज करना है तो आप एफ जॉन्स को ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा फाइनल टीम है, तब तक के लिए दोस्तों आप इस टीम के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो और कोई भी चेंजेस करना होगा टॉस के बाद तो दोस्तों मैं आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पे अपडेट करके प्रोवाइड कर दूंगा। अभी तक दोस्तों आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको कुछ हिंट्स प्रोवाइड कर देता हूँ इस मैच में आप कैसे रोटेट कर सकते हो। फर्स्ट रोटेशन दोस्तों आप एक गार्डनर को ड्रॉप करके यहाँ पे किसी भी बॉलर को अपने टीम में रख लेना और कोशिश करना जिनका सिलेक्शन परसेंटेज कम हो और जिनका क्रेडिट कम हो। जैसे दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम फर्स्ट बॉलिंग कराती है तो आप एम स्टॉस को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, नहीं तो आप डी ब्राउन को भी ट्राई कर सकते हो। और दोस्तों मैं आपको एक और ऑप्शन प्रोवाइड कर देता हूँ, ये थोड़ा सा रिक्सी है इसलिए आप मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ये काम हंड्रेड परसेंट कर सकते हो। लैंगिंग को दोस्तों आप ड्रॉप कर सकते हो, स्टिल मैं बोल रहा हूँ रिक्सी है, ये बात का ख्याल रखना। मैं खुद ग्रैंड लीग में लैंगिंग को कैप्टन बनाऊंगा, लेकिन यदि आप एक कॉम्बिनेशन थोड़ा डिफरेंट जाना चाहते हो तो लैंगिंग को ड्रॉप करके एफ जॉन्स को यहाँ से हटा देना और इनकी जगह कोई ऐसे प्लेयर रख लेना जो विकेट टेकर हो। जैसे आप एम स्टॉस को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो न्यूजीलैंड क्लब से जे जॉनसन को भी आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों ये था कुछ इंपॉर्टेंट रोटेशन जो आप कर सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में। कैप्टन वाइस कैप्टन का बात करें दोस्तों तो सोफिया डिवाइन, सी मैग्रेथ और एच केयर बहुत ही शानदार ऑप्शन है स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप एच हैली को ट्राई कर सकते हो, एम लैंगिंग को दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो, बी मोनी को दोस्तों बहुत लोग स्मॉल लीग में भी करेंगे और आप भी कर सकते हो। न्यूजीलैंड की तरफ से एस बेट्स स्मॉल लीग के लिए बहुत ही सही पिक है, ग्रैंड लीग में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप बॉलिंग सेक्शन से एक किंग को जरूर कर सकते हो और जे जॉनसन के साथ तो दोस्तों बहुत लोग मिनी जीएल में हंड्रेड परसेंट जाएंगे और आप भी जा सकते हो। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट रोटेशन जो आप कैसे करोगे वो मैंने आपको बता दिया। और कैप्टन वाइस कैप्टन आप किसे स्मॉल लीग में कर सकते हो, ग्रैंड लीग में कर सकते हो और मिनी जीएल में कर सकते हो, ये भी मैंने आपको काफ़ी सही से समझाने का कोशिश किया। स्टिल दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, मैं उसका तुरंत रिप्लाई करूंगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना और अभी तक दोस्तों आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लो और कोशिश करो फ्री में जो मैं आपको दो सौ रुपया प्रोवाइड कर रहा हूँ गिव अवे दोस्तों जीतने का कोशिश करो। और जो भी आपको पैसा आता है यदि आपने फैंटेसी में लॉस किया है तो यहाँ से दोस्तों आप गेन करो और फिर से फैंटेसी खेलो और विन करो। तो दोस्तों कोशिश ज़रूर करना, बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और नोटिफिकेशन का घंटी बजा के रखना है। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से कल के वीडियो में। Take care, bye bye, good night.